नमस्कार जुनियोस मेरा नाम है अधित शर्म और आप दिख रहे हैं कॉमस भया तो आई पी जुनिवर्सिटी ने तो भाई इस बर हदी पार कर दिया है आई पी जुनिवर्सिटी करवा रही है इस बर round 10 of admissions बिल्कुल आप लोग सही सुन रहे हैं आई पी जुनिवर्सिटी 10 courses ले एक नया round final round करवा रही है admissions का आईए जानते इसकी सारी details शुरू करते हैं इस वडियो को बेने किसी profit loss के जुनिवर्सिटी के admissions को 2020 से देख रहा हूँ और 2020 से लेकर 2024 अभी तक मेरे को पिछले कुछ सालों के अंदर कभी भी बहने ऐसा नहीं देखा कि इस बर आई पी जुनिवर्सिटी कुछ अलग ही कर रही है और हां उसका एक रीजन भी है कि आई पी जुनिवर्सिटी नुटा से देखते हुए चलती है कि दिल्ली के अंदर mainly यही दो बड़ी universities आप लोगी काम कर रही है क्योंकि जातर बच्चे जो आई पी जुनिवर्स्टी में जा रहे होते हैं वहाँ से अटके जातर दीउ के अंदर admission लेती हैं So Delhi University के एक नए राउंड के वैसे IP University ने भी अपना final round निकाला है क्योंकि IP University के इस वर बहुत seats काली रह चुकिया है कावी सारे courses के अंदर और इसके लावा कावी सारे बच्चे भी बोल भी रहते हैं कि वही हमको एक chance सही है क्योंकि कुछ colleges के इंदर इंटर्नल एक्जाम्स भी यहां पर complete हो चुके होंगे इवन IP University के खुद के मेन केमपस के इंटर्नल एक्जाम्स शुरू हो चुके है सो वहाँ पर बच्चों का बहुत लॉस होने वाला है लेकिन इंटर्नल एक चांस देरा आप लोगो के अड्मिशन करवाने का इसके अंदर courses आप लोगे BBA, Bcomoners, BCA, BJMC, BA English, BA Economics, LLB, BED, MBA, MCA तो यह सारके सारे 10 courses आप लोगे जिसके admission के IP University ने एक नए आराउंड करवाया है और इसके अंदर IP University ने clearly बोला हुआ है कि यह लोग सिर्फ और सिर्फ सिफ CUT based admission लेने वाले हैं नहीं आप लोगा CAT score देखा जाएगा, नहीं आप लोगा CLAT score देखा जाएगा और नहीं आप लोगा CET score देखा जाएगा पर प्रॉपर लिए आप लोग को rank wise admission दिया जाएगा जो भी आप लोग की rank list निकलेगी उसके according आप admission होंगे IP University ने भी schedule launch नहीं करा है तो मुझसे यह मत पुछना भाई आप schedule कब है कब जाना है क्या करना है IP University ने यह बोला है कि हम लोग schedule 11 तारिक से पहले बहले निकाल देंगे इसके अलाब आप युनिवर्स्ती जो भी withdrawals की list बनाने वाला है मतलब जो भी vacant list आप लोगी बनाएगा तो vacant seats की जो list आएगी वो withdrawals जो भी 4 October तो करे गाई है उसके according बनाई जाएगी इसके अंदर जो भी बच्चे अभी तक admitted IP उनिवर्स्ती के अंदर या फिर जो भी बच्चों को IP उनिवर्स्ती के शुरू के 9 rounds के अंदर admission मेल गया था मतलब IP उनिवर्स्ती ने अपनी site से allotment करी थी तो allotted बच्चे और admitted बच्चे दोनों ही इस round के अंदर eligible नहीं माने जाएंगे और अगर आप लोगों ने last किसी round के अंदर admission ले लिया था या फिर मान लीजिए आप लोगों ने आप लोगों को allotment करी गई तो उसके बाद आप लोगों इस round में पार्ट लेना चाहते है जैसी वो IP उनिवर्स्ती वाले देखेंगी कि आप लोगों को पिछले round के अंदर कोई seat allot करी थी या फिर आप लोगों ने admission लिया था वीडियो चेले करें वीडियो को लाइक करो शेर करो परें दोस्तों के साथ मैं मिलता आप से अगली वीडियो में बिगले इतना ही धन्यवाद